क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे आपका बहुत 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 स्वागत करता हूं। देखिए आज हम लोग देखेंगे 25 जनवरी current affair Hindi English दोनों ही भाषाओं में। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको study प्लान मिलता है, डाउट डिस्कशन लाइव होता है, यहाँ पर रोज आपका मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है, आपको जो है ये करंट अफेयर इसकी पीडीएफ मिलती है एंड मैनी मच मच मोर। तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। फिर भी कोई क्वेरी है तो व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम कर सकते हैं nine six five zero three four seven two seven two. जो हमारे आज के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics हैं, prelims और मेंस में आ सकते हैं। UPSC, UPPSC और BPSC के अलावा अन्य जो स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में वो हैं ये सारे। ठीक, तो चलिए इनको देख लेते हैं विस्तार से। देखिए पहला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर 3, एनवायरनमेंट से संबंधित GANODERMA. ठीक है, GANODERMA करके क्या है कि ये कवक यानी कि फंजाई की दो नई स्पेशीज हैं, केरला में आइडेंटिफाई करी गई हैं। ये कोकोनट का जो पेड़ होता है उसके तने को सड़ाने से संबंधित है। ठीक, GANODERMA केरला में पाई गई दो नई स्पेशीज हैं कवक की यानी फंजाई की, जो कि कोकोनट के तने को सड़ाने में का काम करती हैं। ठीक, फंजाई है, कवक है। ठीक, इसका नाम भी उन्होंने रख दिया है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। GANODERMA केरलेंस और सूडो एपला नाटम। ठीक, बायोमार्कर भी इनके जो है इसको जो है आइडेंटिफाई कर लिया है, पब्लिकली अवेलेबल करा दिया है इसका डीएनए सीक्वेंस। ठीक, और ये जो है माइकोलॉजिया करके जो है जनरल वहाँ पे इसको पब्लिश किया गया था। और द बट रॉट, ठीक, द बट रॉट ये और बेसल स्टेम रॉट जो कोकोनट में होता है, इसको भारत के अन्य अन्य जगह, अन्य मतलब विभिन्न जगहों पर आ, मतलब जाना जाता है अलग अलग नामों से। जैसे GANODERMA विल्ट अगर बोला जाए तो आंध्र प्रदेश में, एनोबेरोगा जो है कर्नाटका में, थंजावुर विल्ट तमिलनाडु में। ठीक, कुछ नाम इस तरीके से हैं। इन्फेक्शन जो है जड़ों में स्टार्ट होता है धीरे धीरे और फिर आ, कलर ख़त्म होता जाता है, जो तना है वो भी सड़ने लगता है, लीव भी सड़ने लगती हैं, फिर बाद में जो है फ्लावर और नट भी इसमें डिक्रीज हो जाते हैं और फिर आखिरी में कॉटन कोकोनट पाम जो है वो मर जाता है। ठीक, इस तरीके का कुछ यहाँ पर ऐसे दिखता है। ये आप लोगों ने देखा भी होगा। अच्छा बताइए, जो मशरूम होता है वो क्या है? वो भी क्या एक कोई फंजाई है क्या, कवक है क्या? ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर 3 इन्वायरमेंट से संबंधित। देखिए केरला में बर्ड एटलस अभी लॉन्च किया गया, पहली बार फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है कि स्टेट लेवल पे बर्ड एटलस india में ये बनाई गई है। ठीक है, इसको अगर मैं पिक्चर्स में आपको दिखाऊं, देखिए इस तरीके से इसका ये पिक्चर थी जिसमें कि an atlas of the birds of Kerala, इसमें ये देखिए साउथ से लेके नॉर्थ तक का किया गया। इसमें इन्होंने क्या किया कि 60 दिनों में, साल में जो है 60 दिनों में दो बार सर्वे किया, एक बार वेट सीजन में यानी कि आपका जुलाई से लेके सितंबर, और एक बार ड्राई सीजन में जनवरी से लेके मार्च तक में।
तो इन्होंने पाया कि जब आपका वेट सीज़न में जो है पक्षी कम देखे गए ड्राई सीज़न के मुकाबले, ड्राई सीज़न में ज़्यादा पक्षी देखे गए। साथ ही साथ जो आपका नदर्न एरिया है और बीच का एरिया है केरला के, वहाँ पर स्पेशीज़ की रिचनेस और स्पेशीज़ की इवननेस दोनों ज़्यादा थी सदर्न केरला के कंपैरिजन में। स्पेशीज़ रिचनेस क्या होता है? स्पेशीज़ रिचनेस ये है कि मान लीजिए ये पूरा जो एरिया है केरला का, तो उसमें कितनी सारी स्पेसीज, अगर ज़्यादा स्पेसीज है तो रिचनेस ज़्यादा है, कम है स्पेसीज तो रिचनेस कम है। मान लीजिए इस पूरे जो है एरिया में आपके पाँच स्पेसीज हैं तो रिचनेस जो है पाँच है, ठीक। स्पेस स्पेशीज इवननेस का मतलब ये है कि मान लीजिए यहाँ पर टोटल जो है जो स्पेशीज थी वो अलग-अलग जो प्रजाति है जैसे बर्ड की, तो वो पाँच हैं, लेकिन उनके टोटल जो नंबर है सभी स्पेशीज का मिलाकर वो है सौ। लेकिन इवननेस तभी मानी जाएगी जब पाँचों स्पेशीज के बीस-बीस पक्षी हो, ठीक, समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि पाँच स्पेशीज तो हैं, लेकिन एक स्पेशीज का एक ही है, बाकी चारों मिलाकर चारों स्पेशीज के निन्यानवे बर्ड हैं। तो यहाँ पे स्पेशीज इवननेस अच्छी है कि ख़राब है? ख़राब है, ठीक है ना। सभी स्पेशीज एक अनुपात में नहीं है, तो इवननेस तब होगा जब अनुपात जो है सबका लगभग लगभग सेम हो तब होगा, ठीक। और यहाँ पे ये भी बताया गया जो कोस्टल एरियाज हैं, ठीक है ना, ये तटीय क्षेत्र जो है केरला का, वहाँ पर स्पेशीज ज़्यादातर जो बर्ड्स की हैं वो थ्रेटेंड हैं, ठीक है ना, उनको खतरा है। और जो स्थानिक यानी कि एंडेमिक जो स्पेशीज़ हैं वो ज़्यादातर केरला में वेस्टर्न घाट से में रहती हैं। ये कुछ तथ्य यहाँ पर पूरे उसमें बताए गए हैं, ये मैंने आप लोग को यहाँ पर एक साथ बता दिया, ठीक। बाकी कितनी देखी गई ये सब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन चीज़ यही है कि ड्राई सीज़न में ज़्यादा स्पेशीज रिचनेस नदर्न और सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा, जो एंडेमिक वाली हैं स्थानिक जो पक्षी हैं वेस्टर्न घाट्स में ज़्यादा, थ्रेटेंड स्पेशीज कोस्टल में ज़्यादा, और शॉर्ट ड्यूरेशन जो कई सारी माइग्रेंट स्पेशीज होती हैं उनको इस सर्वे में नहीं लिया गया है। अगला जो हमारा टॉपिक है ये भी जनरल स्टडीज पेपर थ्री इन्वायरमेंट से भर भर के आज टॉपिक है। देखिए, राज्य पर्यावरण प्रभाव आंकलन एजेंसियां, ठीक, स्टेट एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट एजेंसियां। अब क्या है कि environmental impact assessment E I A general studies paper three mains के सिलेबस में आपको ये मिल जाएगा, अलग से टॉपिक है, ठीक, क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे, देखिएगा इस बार। इसमें क्या हुआ है कि केंद्र गवर्नमेंट, केंद्रीय गवर्नमेंट ने, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने क्या हुआ कि राज्यों को बोला कि भाई साहब अगर आप तेज़ी से क्विकली जो है एनवायरनमेंट क्लियरेंस को अगर जो है क्लियर करते हो तो उसी जित कितनी तेज़ी से आप क्लियर करते हो उस बेसिस पे हम लोग जो सूचकांक बना रहे हैं उसमें आपको रैंकिंग देंगे और आपको प्रोत्साहन देंगे अगर आप जल्दी एनवायरमेंटल क्लियरेंस देते हो तो। जो एनवायरमेंटल के जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं, पर्यावरण के जो प्रेमी हैं, उन्होंने कहा यार ये क्या बकवास है, एनवायरमेंटल क्लियरेंस जल्दी देने पे आप जो है स्टेट को प्रोत्साहित कर रहे हो, उनको जो है रैंक अच्छी दे रहे हो, तो ऐसे तो बिना देखे ही सब कुछ होने लगेगा। ठीक, ये तो एनवायरमेंटल रेगुलेशंस के खिलाफ है। इसके कुछ उन्होंने तथ्य भेजे, बताए। उन्होंने कहा कि भाई साहब इन्होंने यहाँ पे 17 जनवरी को 7 क्राइटेरिया दिए हैं कि हम रेट करेंगे state environmental impact assessment agencies को, किस पर? ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता, एफिशिएंसी और अकाउंटेबिलिटी पर। ठीक, उन्होंने बोला कि भैया on the scale of 7 जिस, जिस भी SEIAA के 2 मार्क्स मिलेंगे अगर वो कोई इन्वायरमेंटल क्लियरेंस सिर्फ 80 दिनों में दे देता तो 2 मार्क्स, अगर 100 दिन 105 दिनों से ज़्यादा लेता तो 1 मार्क्स, तो मतलब जल्दी दे रहा है तो 2 मार्क्स है। ठीक, तो यहाँ पे मतलब एक तरीके से जल्दीबाजी की जा रही है। दूसरी चीज़ उन्होंने यहाँ बताई जो कि मुझे बहुत ही हास्यास्पद लगी, इन्होंने बोला है कि अगर जित मान लीजिए 100 जो है प्रोजेक्ट किसी स्टेट में गए, उसमें से 10% से कम इस जो है प्रोजेक्ट पर स्क्रूटनी करने के लिए अगर साइट विजिट करनी पड़ रही है 10% से कम, तब तो भैया 1 मार्क, और अगर 20% से ज़्यादा मिलनी करनी पड़ रही है साइट विजिट तो 0 मार्क्स मिलेगा। तो मतलब साइट विजिट किए बगैर ही इन्वायरमेंटल क्लियरेंस दे दिया जाए, ऐसा कुछ नहीं लग रहा है आपको? तो खैर, तो यहाँ पे ये चीज़ बताता है कि ऐसा ही है, अगर किसी का स्कोर 7 या उससे ज़्यादा होता तो 5 स्टार रेटिंग हो जाएगी। तो स्कोर यहाँ पे बढ़ावा देने के लिए लोग जो है बिना देखे ही साइट क्लियर कर दे सकते हैं, हो सकता है जल्दी ही क्लियरेंस दे दें। तो ये वाली सारी चीज़ें थी। मिनिस्ट्री ने हालांकि यहाँ पे बोला कि देखिए हम कोई ऐसा नहीं करना चाहते हैं कि जो है, हम ये चाहते हैं कि जो डिसीज़न लिए जा रहे हैं SEIAA के द्वारा वो थोड़ा सा तेज़ी से लिए जाएं विद सारे प्रोविजंस को ध्यान रखते हुए। हम ये नहीं चाह रहे हैं कि बिना देखे ही कर दें। ठीक, अच्छा, जो प्रोजेक्ट का अप्रेजल होता है उसका जो प्रोसेस है उसके लिए ऑनलाइन पोर्टल है, वो नाम याद रखिएगा, परिवेश नाम है। ठीक, जिसमें कि कंपनियां जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करती हैं अपनी पोर्टल पे और वहाँ फिर उसका प्रोजेक्ट का अप्रेजल मूल्यांकन होता है। परिवेश पोर्टल का नाम है, ध्यान रखना, पूछ सकता है। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर 3, सिक्योरिटी इशू संबंधित। देखिए 84 वेपन का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। ठीक, पहले वेपन दिखाऊंगा तब आएगा मजा। देखिए इसमें ये भाई साहब जो ये पकड़े हुए हैं ना, इसको बोलते हैं 84, 84 आपका ये बजूका टाइप की लग रही है, ये सिंगल शॉट है, ठीक, एक बार में, और ये एंटी आर्मर्ड वेपन है, ठीक है ना, कवच को तोड़ देती है ये आपका, और बहुत मतलब बिल्डिंग में दागना है, बहुत सारी चीज़ों में काम कर सकता है, एक व्यक्ति चला सकता है, सिंगल शॉट होता है, स्वीडिश की जो कंपनी है उसका साब, उसका ये वेपन है, 84 एंटी आर्मर्ड वेपन है। तो आप इसको ऐसे याद सकते हो कि स्वीडिश भाई साहब 84, 84 एंटी आर्मर वेपन बनाता है। तो साब कंपनी है, स्वीडिश कंट्री है, 84 एंटी आर्मर्ड वेपन है। इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने इसको जो है सेलेक्ट कर लिया है। इसका पूरा नाम है 84 C S A S T. Building bunker urban environment में बिल्कुल बढ़िया काम करता है, तोड़ता है। 9 किलो तक का होता है, 200 मीटर तक की रेंज है, लाइट वेट है, वही सारी चीज़ें हैं और सिंपल सा है आपका। इसको आप जो है इस, इसकी एफिकेसी काफ़ी बढ़िया है, प्रूवन है, लैंडिंग क्राफ्ट है, हेलीकॉप्टर, आर्मर्ड व्हीकल, पर्सनल, किसी पे भी आप इसको चला सकते हो। ठीक, बढ़िया लग रहा है ना। अगला जो टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर 1, ज्योग्राफी संबंधित। देखिए SELA TUNNEL PROJECT। अब सेला एक पास है, दर्रा है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक। और ये इसके जो है, आ, ये आपको जो है टनल बनाई जा रही है सेला पास टनल पे, ठीक, ताकि हम लोग तवांग जा सकें, जिसपे कि चाइना, ये अरुणाचल प्रदेश का एरिया है पूरा, जिसपे कि चाइना बहुत ज़्यादा जो है अपना वो बना कोशिश करता रहता है कि तवांग हमारा है, हमारा है करके। तो सेला पास जो है वहाँ पे टनल बना के हम रोड के ज़रिए एक घंटे से कम समय में यहाँ पर तवांग पे पहुँच सकते हैं। दिरांग, बॉमडीला, ये भी एक पास है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। आ, आपका जो वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट है अरुणाचल प्रदेश की, ठीक, वहाँ पे ये चीज़ आपका ये आपको दिखता है, ठीक। मैपिंग जरूर कर लीजिएगा। अच्छा बताइए, भारत का सबसे ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? ठीक, इससे रिलेटेड है इसलिए मैं यहाँ पर पूछ रहा हूँ। और ये अभी प्रोजेक्ट कौन बना रहा है भाई साहब? डायरेक्टर जनरल बॉर्डर रोड जो है उसने कंडक्ट किया, टनल बना ली है। सिंपल चीज़ लोकेशन की है वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में, अरुणाचल प्रदेश में, वो चीज़ यहाँ पर। और लाई आपका मतलब ऑल वेदर कनेक्टिविटी हो जाएगी तवांग के लिए, इसको बस याद रखिएगा, ठीक। SELA TUNNEL PROJECT जो है मुख्यमंत्री, ये प्रधानमंत्री जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने 2019 में चालू किया था। Next topic is general studies paper 1, art and culture, Thiru R Nagaswamy. देखिए इनकी हो गई है अभी डेथ, ठीक। प्रधानमंत्री जी ने एज यूजुअल सौरव और मतलब काफ़ी व्यक्त किया, ठीक। और ये एक आर्कियोलॉजिस्ट थे, यानी प्रख्यात पुरातत्वविद थे Thiru R नाग, नागास्वामी, और ये तमिलनाडु से थे, ठीक। वहाँ के कल्चर को काफ़ी इन्होंने पॉपुलराइज किया था। आ रामचंद्रन नागास्वामी 1930 से 2022 तक ये इंडियन जो है इतिहासकार थे, पुरातत्वविद थे, यानी कि आर्कियोलॉजिस्ट थे, एपिग्राफिस्ट थे, ठीक है ना, जो उस पर पत्थर पे लिखने वाला, तो पूरा लेख शास्त्री भी थे। और टेम्पल इंस्क्रिप्शन यानी कि मंदिर शिलालेखों को और कला इतिहास पर उन्होंने काफ़ी काम किया तमिलनाडु की। और ये तमिलनाडु आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो है निर्देशक भी थे।
ठीक, निदेशक थे सॉरी, और डायरेक्टर थे। और इन्होंने एनुअल चिदम्बरम नृत्यांजलि फेस्टिवल जो 1980 से जो बनाया मनाया जाता है उसकी स्टार्ट कराई थी। चोला ब्रॉन्जेस पे भी इनकी काफ़ी अथॉरिटी थी और india के तीसरे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है पद्म भूषण, उससे भी इनको सम्मानित किया गया था 2018 में। ठीक, आप लोग के लिए होमवर्क है, चोला डायनेस्टीज को जो है आज आप लोग को पढ़ना है। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर थ्री, इकोनॉमी से संबंधित है ये। देखिए घेरकिन बोल दो, चाहे खीरा बोल दो, चाहे कुकम्बर बोल दो, ठीक, ये है सारे खीरा। अब खीरे में भारत जो है सबसे बड़ा जो है निर्यातक बन गया है पूरे वर्ल्ड का, बस इतना इसमें आपको ध्यान रखना है। World largest exporter of gherkin in the world कौन है भाई साहब? india. ठीक, और इसने अभी यूएस डॉलर 200 मिलियन का मार्क जो मार्क जो है अभी जो है इसने अचीव कर लिया है। एग्रीकल्चरल प्रोसेस्ड प्रोडक्ट है कुछ, मतलब इसकी जो शेल्फ लाइफ है उसको बढ़ाने के लिए कुछ प्रोसेसिंग करी जाती है। पिकलिंग ककम्बर होता है और घरकिन, कॉर्निकॉन ये सब बोला जाता है इसे। दो कैटेगरी में एक्सपोर्ट किया जाता है, एक तो ककम्बर और घरकिन जो है इसको प्रिजर्व किया जाता है आपका विनेगर और एसिटिक एसिड से, ठीक, संरक्षित करते हैं इसको। और दूसरा ककम्बर और घरकिन जो है आपका प्रोविजनली प्रिजर्व किया जाता है। सिंपल सी बात है। नब्बे के दशक में जो है कर्नाटका में चालू हुआ, फिर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में होने लगा। पूरी दुनिया में भारत के अकेले में पंद्रह परसेंट पूरा दुनिया में जितना भी होता है प्रोडक्शन उसका भारत में ही खाली पंद्रह परसेंट हो जाता है। और बीस कंट्री से ज़्यादा जो है हम एक्सपोर्ट करते हैं, कई अलग अलग कंट्री, चाइना भी है और इसराइल भी है, ध्यान रखना। और एक्सपोर्ट पोटेंशियल हमारा और ज़्यादा है। और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के अंतर्गत जो है इसको मनाया जाता, उगाया जाता है। नब्बे हज़ार लघु और सीमांत जो फार्मर्स हैं करीबन पैंसठ हज़ार एकड़ ज़मीन पर घरकिन या खीरा जो है उगाते हैं। ठीक, ये सारी चीज़ें ध्यान रखना। दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन हो गया है घरकिन में? india हो गया है। ठीक है, अगला जो हमारा टॉपिक है सोशल इशू संबंधित। देखिए UMANG RANGOLI UTSAV, art and culture से भी आ सकता है ये संबंधित। UMANG RANGOLI UTSAV आप लोगों को मैंने आज बताया भी था टेलीग्राम चैनल पे कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे हम 24 जनवरी को मनाते हैं। 24 जनवरी को ही उत्तर प्रदेश दिवस भी होता है और 24 जनवरी को ही इंटरनेशनल डे ऑफ education भी होता है। ठीक, काफ़ी ज़्यादा मतलब दिन होते हैं। अच्छा, 25 जनवरी जैसे आज है तो आज क्या होता है? नेशनल वोटर्स डे होता है। ठीक, क्यों होता है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। तो 24 जनवरी को UMANG RANGOLI UTSAV जो है मनाया आपका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। ठीक, और ये सेलिब्रेट इसलिए किया गया नेशनल गर्ल चाइल्ड हमारा जो है चौबीस जनवरी को मनाई जाती है उसी के लिए। और आज़ादी का अमृत महोत्सव जो हम मना रहे हैं अपना पचहत्तरवें साल जो है स्वतंत्रता के, उसके अंतर्गत ये ऑर्गेनाइज किया गया है। और इसमें क्या है कि बहुत लंबा एक किलोमीटर लंबे जो है रंगोली बनाई जाएगी आपके रोड पर, और स्क्वायर भी कई सारे जो चौराहे हैं उन पे भी बनेगा ये। इसमें जो, जो भी फीमेल फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके नाम पर रोड जो हैं जो चौराहे हैं, वहाँ पे ये रंगोली के डेकोरेशन किए जाएंगे। ठीक, फीमेल रोल मॉडल जो भी हैं कंट्री के, तो मतलब मान लीजिए लक्ष्मी रानी बाई जो है उनके नाम पे कोई रोड है तो वहाँ पे रंगोली बनाई जा रही है, तो गर्ल चाइल्ड पे ये बनाया गया। रंगोली डेकोरेशन पचास लोकेशन से ज़्यादा जगहों पे भारत में किया जाएगा। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है general studies paper two, polity and governance से संबंधित। भंडारी कम्युनिटी, सिंपल चीज़ है, चुनाव हो रहे हैं पांच राज्यों में। कौन कौन से राज्य हैं भाई साहब? उत्तराखंड, आपका यूपी, पंजाब हो गया, ठीक, गोवा हो गया, और पांचवा कौन सा है कमेंट करके बताइएगा। ठीक, तो यहाँ पर गोवा में आम आदमी पार्टी की तरफ से जो एक चीफ मिनिस्टेरियल कैंडिडेट चुने गए हैं, बनाए गए हैं, मतलब अभी चीफ मिनिस्टर बने नहीं है, अभी इलेक्शन होना है चौदह फरवरी को, तो वो जो है भंडारी कम्युनिटी से, बस इतना बस समझ लीजिए, ये भंडारी कम्युनिटी गोवा की लार्जेस्ट कास्ट ग्रुप पे है, ग्रुप है। तो अब तक देख रहे हो इलेक्शन हो रहा है, लेकिन अभी भी कास्ट रिलीजन इन्हीं सब पे ही जो है सबसे ज़्यादा वहाँ पे कम्युनिटी है भंडारी की, तो चुनाव के लिए जो है चीफ मिनिस्टेरियल कैंडिडेट उनको बना दिया गया। खैर उनकी अपनी भी काबिलियत हो सकती है, उसमें नहीं जाएंगे, बट कास्ट का तो जिक्र आ रहा है तो अभी भी। ठीक, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव पचहत्तर साल हो रहे हैं, तो इसमें ये चीज़ें भी हमें ध्यान देनी चाहिए। और काफ़ी सिग्निफिकेंट परसेंटेज है हिंदू पॉपुलेशन में इनका, भंडारी कम्युनिटी का। ये भंडारी कम्युनिटी जो है ये काम क्या करते हैं, थोड़ा सा ये समझ सकते हैं। हो सकता है पूछ ले भंडारी कम्युनिटी कहाँ से संबंधित है, गोवा से संबंधित है, इसलिए क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने आपको बताया। इनका ट्रेडिशनल पारंपरिक जो ऑक्यूपेशन व्यवसाय होता है वो होता है आपका ताड़ी निकालना, टॉडी टेपिंग, और आसवन करना यानी डिस्टिलिंग करना, फार्म टिलिंग खेत जोतना और बगीचों में काम करना। ओबीसी की श्रेणी में आते हैं। गोवा और महाराष्ट्र के कोंकण बेल्ट में होते ये पाए जाते हैं। जैसे ये आपका ये जो वेस्टर्न घाट्स है, वेस्टर्न घाट्स के वेस्ट में, ठीक है ना, ये जो कोस्टल प्लेन्स है ना, इनको कोंकण बोला जाता है। ठीक, कोंकण रेलवेज भी एक है, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग तक भी पाए जाते हैं ये, ठीक, कोंकण में। अगला जो हमारा टॉपिक है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई साहब, general studies paper three, economy and science and technology से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको बता रहा हूँ। नॉन फंजिबल टोकन, अपूर्णीय टोकन। ठीक, ये क्यों आया news में, नहीं पढ़ेंगे, कोई जरूरत नहीं इसको पढ़ने के लिए। ठीक, जरूरत क्या है कि ये है क्या भाई साहब, नॉन फंजिबल टोकन। अब देखो, जैसे मैं आप लोगों को कहता हूँ ना कि कुछ कीवर्ड ध्यान रखा करो किसी एक चीज से। इस पूरे करंट अफेयर का जो है कोर क्या है, नॉन फंजिबल टोकन। ठीक, उस कोर में कुछ कीवर्ड्स आपको हमेशा याद रखने चाहिए, ताकि मान लीजिए मेंस में prelims में आया क्वेश्चन तो आप लोग कर ले जाओ। अब नॉन फंजिबल टोकन क्या है, एक यूनिक इर्रिप्लेसेबल।
इररिप्लेसेबल टोकन है जो कि यूज़ की जाती है डिजिटल एसेट की के ऊपर स्वामित्व को प्रूव करने के लिए, ठीक। अब मान लीजिए आपकी कोई पिक्चर है, ठीक है, आपकी कोई पिक्चर है, डीपी है, डिस्प्ले पिक्चर जो भी है, तो वो जो है यूनिक है, ठीक, मतलब कि आप उसको जो है एक आपकी अलग एक है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, रिप्लेस नहीं कर सकते किसी और के साथ में, ठीक। और ये फोटो आपकी है तो ये इस डिजिटल कंटेंट का जो पिक्चर है उसका स्वामित्व को प्रूफ करने के लिए आपने नॉन फंजिबल टोकन बना दिया, तो ये रिप्लेस नहीं हो सकता, ये खुद में यूनिक है और ये इस पर आपका स्वामित्व हो गया। मेरे ख्याल से अब आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अब अच्छा, नॉन फंजिबल बोला जा रहा है, अपूर्णीय टोकन, ठीक। फंजिबल क्या चीज़ है? किसी इसी प्रकार के डिजिटल टोकन को जो है, जिस पे मान लीजिए आपका स्वामित्व तो है लेकिन आप उसको एक्सचेंज कर सकते हो दूसरी सिमिलर चीज़ से। जैसे बिटकॉइन क्या है, बिटकॉइन भी एक डिजिटल भाई साहब वर्चुअल करेंसी है, लेकिन एक बिटकॉइन आपके पास है तो आप किसी और के पास में एक और एक बिटकॉइन है तो आप उससे एक्सचेंज कर सकते हो ना, ठीक, हाँ बिल्कुल, इसलिए ये फंजिबल है, ठीक। लेकिन हम आपकी जो ये डीपी थी, यहाँ पर पिक्चर थी, ये नॉन फंजिबल है क्योंकि आप उसको रिप्लेस अपनी डीपी से किसी और के पास, आप किसी और के डीपी से रिप्लेस नहीं कर सकते हो, ठीक। अब मेरे ख्याल से बिल्कुल ही आपको ये क्लियर हो गया होगा। ठीक उसी तरीके से है जैसे कि दस रुपये का नोट आपके पास है, ठीक, तो आप किसी और, आप किसी उसने कहा भैया बदल लो ज़रा, तो आप बदल लोगे, लेकिन आपकी अपना जो डीपी है तो किसी और से बदलोगे क्या? नहीं, क्योंकि वो यूनिक है और आपने अब डिजिटल जो कंटेंट है उसको भी एक यूनिकनेस इरिप्लेसेबल कर दिया और उस पर अपना स्वामित्व बना दिया। तो जैसे आपकी लैंड होती है, ज़मीन होती है, और भी कई सारे एसेट होते हैं, वैसे ही नॉन फंजिबल टोकन भी एक एसेट है। अब समझ में आया ना पूरी पूरी चीज़ की नहीं आई, ठीक। तो यहाँ पे यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर पूछेगा, जरूर जरूर पूछेगा, ठीक। अच्छा, ये भी जो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करता है, डिजिटल पब्लिक लेजर है, इसको मैंने बताया था और upsc ने पूछा भी था 2020 में। और ये काफ़ी एक ईजी तरीका है कि मोनेटाइज कर सकते हो आप अपना वर्क, ठीक है ना। आप भी बना सकते हो, जो भी सुन रहा है वो खुद भी अपना डिजिटल कंटेंट तुम्हारा कुछ भी है, म्यूजिक है, आर्ट आर्ट है, देखो लिखा हुआ ना music, art work, even tweet और मीम भी आप बना सकते हो, उसको भी नॉन फंजिबल टोकन, ठीक। अच्छा, रीज़न एक और भी है कि नॉन फंजिबल टोकन इस समय हाई डिमांड पे हो रहे हैं भाई साहब, अभी बड़े बड़े सेलिब्रिटी बना रहे हैं, ठीक है। एक मलेशिया का शायद जहाँ तक बंदा है, उसने तो अपनी सेल्फी बेच बेच के वहीं बेच दी भाई साहब, एन एफ टी बनाकर। तो एक और रीज़न ये है इसकी हाई डिमांड का कि भाई साहब ये डिसेंट्रलाइज फाइनेंस को बढ़ावा देता है। डिसेंट्रलाइज यानी कि विकेंद्रीकरण करत वित्त, यानी कि इसमें कि बैंक वैंक का कोई बीच में इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, सीधे आपको जो है आ, आपने एनएफटी जो है अपनी सेल करने के लिए गए और उसने किसी ने जिसने ख़रीदा आपकी एनएफटी को, उसने सीधे आपको पैसा भेज दिया, ठीक। तो बीच में कोई भी इसमें जो है इंस्टीट्यूशंस का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, जैसे कि बैंक। तो इसको बोलते हैं डिसेंट्रलाइज्ड फिनेंस। ठीक, समझ में आया? तो चलिए फिर से रिवाइज कर लेते हैं। समरी क्विक रिवीजन 25 जनवरी 2022 का। 25 जनवरी को होता है वोटर्स डे। ठीक, वोटर्स डे क्यों मनाया जाता है 25 जनवरी को, ये आप लोगों को बताना है। GANODERMA केरला में दो नई फंगी की कवक की जो है प्रजातियां पाई गई हैं, जो कि कोकोनट के पाम ट्री, कोकोनट के तने को सड़ाती हैं। KERALA BIRD ATLAS पहली बार भारत में स्टेट के द्वारा बर्ड एटलस बनाई गई है, जिसमें ये बताया गया है, कई सारे ऑब्जर्वेशन है कि वेट जो सीज़न होते हैं उसमें बर्ड्स कम देखी गई, ड्राई सीज़न जो जनवरी से लेकर मार्च तक होता है उसमें ज़्यादा देखी गई। जो नॉर्दर्न और सेंट्रल एरियाज़ हैं वहाँ पर जो है आपकी बर्ड्स ज़्यादा एंडेमिक यानी कि वहीं पे पाई जाती हैं आपका सदर्न केरला के कंपैरिजन में। साथ ही साथ जो जो भी एंडेमिक जो आपकी स्पेशीज़ हैं बर्ड्स की वो वेस्टर्न घाट्स में ज़्यादा है, जो कोस्टल एरियाज़ में पाई जाती हैं बर्ड्स केरला में वो थ्रेटन ज़्यादा है। ठीक, state environmental impact assessment agencies जो है कई सारी जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट करती हैं, प्रोजेक्ट का इन्वायरमेंटल क्लियरेंस देती हैं, तो इनके लिए एक पोर्टल होता है, इसका नाम है परिवेश। और अभी इस पर सर केंद्रीय गवर्नमेंट जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है उसने ये कहा था कि भाई साहब हम रैंकिंग और प्रोत्साहन आप लोग देंगे अगर आप जल्दी से इन्वायरमेंटल क्लियरेंस जो है देते हो, कम समय में देते हो तो ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे, बिना साइट किए जो है विजिट के देते हो तो ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे, तो इसका विरोध हो रहा है। AT4 CONTRACT WEAPON जो है ये ये आपका स्वीडिश कंपनी है, भाई साहब, साहब से याद कर रखना, स्वीडिश भाई साहब AT4 वेपन बनाता है जो कि एंटी आर्मर्ड वेपन है। SELA TUNNEL PROJECT तवांग जाने के लिए अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में एक पास है दर्रा जहाँ से टनल बनाई जा रही है, रोड बनेगी और ऑल वेदर कनेक्टिविटी हो जाएगी। ठीक, THIRU R. NAGASWAMY जो है ये तमिलनाडु से थे, इतिहासकार थे, आर्कोलॉजिस्ट थे, इनकी अभी डेथ हो गई है। GHERKINS यानी कि खीरा, भारत जो है दुनिया में सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाला देश बन गया है खीरे को, ठीक है, दुनिया में। UMANG RANGOLI UTSAV जो है आप लोगों को पता है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो है 24 जनवरी को ही मनाया जाता है। तो उस दिन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जो भी रोड या फिर चौराहे जो फ्रीडम फीमेल फ्रीडम फाइटर्स के नाम पर हैं उन सब पे रंगोली बनाने के लिए जो है बोला है। ठीक, और भंडारी कम्युनिटी जो है आपकी गोवा की कम्युनिटी होती है, ये ताड़ी बनाना और खेतों में काम करना, ठीक, वहाँ की सबसे बड़ी बड़ी ओबीसी कम्युनिटी भी है, गोवा से संबंधित है। Non fungible token most important, ये यूनिक होता है, ठीक, और नॉन रिप्लेसेबल होता है, मतलब आप रिप्लेस नहीं कर सकते हो एक दूसरे, जैसे दस रुपये का नोट आप दूसरे से रिप्लेस करके ले सकते हो, दस रुपये से मतलब एक्सचेंज कर सकते हो, लेकिन इसको नहीं कर सकते। नॉन फंजिबल ये हुआ। टोकन है मतलब ये आपका डिजिटल कोई आपका कोई म्यूजिक है, आर्ट वर्क है, उसको जो है आप आप एक एसेट के तरीके से आपका स्वामित्व हो जाए, किसी डिजिटल कंटेंट को के ऊपर आपका स्वामित्व ओनरशिप हो जाए और वो यूनिक रहे और उसको रिप्लेस ना किया जा सके, तो उसको नॉन फंजिबल टोकन बोलते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे कि बिटकॉइन कैसा है, नॉन फंजिबल टोकन है या फंजिबल टोकन है, तो ये फंजिबल टोकन है, क्योंकि एक बिटकॉइन को आप दूसरे से, एक बिटकॉइन से एक्सचेंज कर सकते हो, बट इसे नहीं कर सकते। ठीक, तो इसी के साथ में आज का हमारा सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कराकर। चलिए कल फिर से मिलेंगे सुबह छः बजे, तब तक ले आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।